UPSC में जलवा है Bihar का, ये बात अब पुरानी हो गई है। आईएएस बनने की राह में अब Bihar के युवा पिछड़ते जा रहे हैं। एक समय था जब लोग कहते थे कि आईएएस कैसे बनना है, ये बिहारियों से पूछो, लेकिन आंकड़े यह बताते हैं कि UPSC की रेस में Bihar के युवा पिछड़ते जा रहे हैं। साल 2019 में 180 अभ्यर्थी ऐसे थे जिनका चयन Bihar से हुआ था। वहीं UPSC 2023 में मात्र 32 युवाओं का चयन हुआ है। 2019 से 2023 में चयनित युवाओं में बिहारियों की संख्या गिरती जा रही है। इस बार ऑल इंडिया टॉप टेन रैंक में राज्य से कोई भी अभ्यर्थी जगह नहीं बना पाए हैं। UPSC 2023 के रिजल्ट में Hindi medium के रिजल्ट में सबसे पीछे Bihar है। इस बार Hindi medium से कुल बयालीस उम्मीदवारों का रिजल्ट आया, जिनमें सैंतीस लड़के और पाँच लड़कियां शामिल हैं। सबसे आगे है Rajasthan, यहाँ से 18 अभ्यर्थी Hindi से सफल हुए। दूसरे नंबर पर Uttar Pradesh से 12 अभ्यर्थी Hindi माध्यम से सफल हुए, जो कि वहाँ की आबादी के हिसाब से भी बहुत कम है। Madhya Pradesh से कुल नौ रिजल्ट, बाकी बचे रिजल्ट एक Bihar से, एक Chhattisgarh और एक Gujarat का है। साल 2019 में कुल आठ सौ उनतीस पदों में से 180 पर बिहारियों का चयन हुआ। 2020 में कुल पद सात सौ इकसठ, Bihar से हुए 123 सफल। 2021 में कुल पद छह सौ पचासी, Bihar से सफल हुए मात्र छप्पन। 2022 में कुल पद 933, Bihar से सफल हुए मात्र अड़सठ। साल 2023 में कुल पद 1016, Bihar से सफल हुए मात्र बत्तीस। इस बार ऑल इंडिया टॉप टेन रैंक में राज्य से कोई भी अभ्यर्थी जगह नहीं बना पाए हैं। शिक्षाविद गुरु रहमान की माने तो Bihar से सफल होने वाले विद्यार्थियों की संख्या में गिरावट के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन एक प्रमुख कारण सिलेबस में बदलाव और सीसेट पैटर्न को लेकर है। इसका एक दूसरा कारण Hindi भाषी होना भी है। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।